हलो फ्रेंड्स विल्कम टु मैं चैनल पुन्यासवण विट क्रेटिविटी दोस्तों मैं जो यह प्लांट शॉप से में कुछ प्लांट करने जा रहे हूं में क्रिसंथंटम का प्लांट को मैं रिपॉर्ट करने जा रहे हूं तो अब टाइम आ गया कुछ दिन रखने के तो देखिए जो मेरा प्लांट है इसमें छोटी छोटी ये बर्ड्स भी स्टार्ट हो गए आने के लिए तो आज में इसको रिपोर्ट करने जा रहे हैं इसके लिए सबसे पहले हमें पता होना चाहिए करके कि जो भी फ्लावरिंग प्लांट होता है उसकी जो सॉल है बहुत तो पत्यों की खाद वह दत में थोड़ा सा इन दोनों के साथ मैंने जोबर की खाद मिलाई और साथ में मैंने इसको थोड़ा मतारी डाला है वर्मी कंपोस्टs का तो फिर अगर आपके पास वर्मी कंपोस्ट नहीं है तो यह देखिए मैंने शाखाद बहुतलिघस दाला और साथ में नीम की खली बीडाल सकते हैं क्योंकि हमें ये जो फ्लावरिंग प्लांट होते हैं उसके जो सॉयल होती है बहुत ही ज्दारीच फार्टिलीटी बाली बनाने पड़ती हैं दूसरे, जो प्रिद्धियल प्लांट है जो हमारे फ्लावर्स ने देते हैं, इंडिोर उनके लिए इतनी सॉयल उनकी जे सॉयल होती है उनको इतना रिच नहीं बनाने से भी चल जाता है अगर हम गोबर की भी खाट डाल दे तभी भी बहुत ही अच्छा से ग्रो करता है तो सबसे पहले मैं क्या करूंगी अभी रिप्लांट करने जा रही हूं तो थोड़ा सा जो म यह जो प्लांट शॉप से लाई हूं उसका उस पॉट को थोड़ा अपने हाथों से थोड़ा लूज कर देती हूं दबाकर ताकि वो बड़े इजीली निकल सके और इस तरह मैंने निकाल लिया और ताकि उसकी कोई भी रूट डेमेज ना हो बहुत ही सॉफ्ट हाथों से उ अपने हैं निकाल लूगी ताकि उसकी नीचे की जड़े धीली होकर खुल सके ताकि हमें जब हम सॉयल मिक्स में डाले तो अच्छे से ग्रू हो सके झाल झाल यह मेरा यह रिपोर्ट हो गया है अब मैं इसको फिर्स टाइम जब पानी डालूँगी तो बहुत अच्छे से पूरा भर कर उसको पानी डालूँगी तो फिर जब भी आप लोग प्लांट लगाये फिर्स जब हम रिपोर्ट करते हैं तो पानी अच्छे से डालिए ताकि उसकी पूरी मिट्टी नीची तक पूरी अच्छे से गिली हो जाए और जो एक्स्ट्रा वाटर है वो ड्रेनिज होल से बाहर आ जाए इस तरह हमें अच्छे से फर्स टाइम पानी डालना है जब भी हम सेकर और थर्ड टाइम बात में हम डालें तो सबसे पहले हमें उसके ओडकी नेक्सिंग को चेक कर लेना है कि वो ड्राइ हुई की नहीं जब ड्राइ होगी घर्ड नेक्स टैम पानी डालेंगे अभी मैं इस प्लांट को थोड़े दिनों के लिए शेट एरिया में ही रख दूंगी अभी इस प्लांट को देखिए मेरा दूसरा मैंने रिपोर्ट कर दिया है तो इसे सेमी शेट एरिया में रखूंगी जब यह अच्छे से सेट हो जाए तो इस प्लांट को 5-6 घंटे की धूप ज़रूर चाहिए फ्लावरिंग करने के लिए तो इस तरह मैंने दोनों क्रिसंतमम की प्लांट को रिपोर्ट कर दिया तो फ्रेंड्स अगर आपको यह अच्छा लगे मेरा वीडियो तो ज़रूर लाइक कीजिए सब्सक्राइब जीजिए और कमेंट करिए साथ ही बहुत अच्छे अच्छे फ्लावर्स ग्रो करिए हैपी गार्टनिंग बाई फ्रेंड